आज हम आपको बताएंगे लिवकोडर्मा या भीटो लिवों के बारे में यानि सफेद दाख के बारे में सफेद दाख जो आपके बॉड़ी के किसी भी हिस्से में हो सकता है अपने होट के आसपास नाखून के आसपास या बोड़ी के किसी भी हिस्से में यह हो सकता है पहले यह एक छोटा जगा सुसे यह स्टार्ट होता है और धीरे धीरे यह फैलता है इसका मतलब है जो बॉडी का कलार है जो उस हिस्से में ये खतम हो जाता है कलार बॉडी का कलार नहीं रहता इसलिए वो सफेध हो जाता है इसका मेन करान है मेनलीन नाम का पिगमेंट जो हमारे स्कीन में रहता है और इसी pigment के कारण हमारा skin के color बनता है अगर आप European है तो आपका skin में melanin का percentage बहुत कम होता है और आप Indian या South Asian या किसी भी Asian country से बिलोंग करते हैं तो आपका melanin का percentage medium रहता है और अगर आप African होते हैं तो melanin का percentage बहुत ज़्यादा होता है इसी melanin के कारण आपके body में बहुत सारा फाइदा होता है क्योंकि ये sun rays, UV rays से आपका skin को protect करता है जिन लोगों के सरीर में melanin का percentage बहुत ही कम है उन लोगों की skin cancer होने की chance बहुत ज़्यादा होता है अब हम आपको बताएंगे ये सफेद दाग का treatment क्या होता है हुमियपती में हुमियपती में फास्ट जो दबा का नाम आता है और बहुत सारा uses होता है वह है आर्ट साल फ्लेवाम 30 ठीक है आप लिख लिजिए हम लिख के देंगे आर्ट साल फ्लेवाम 30 दिन में दो भूंद करके दो बार लेने से ये बहुत ज़्यादा फाइदे में रहता है अब बात है आप कब और कौनची सिम्टोम्स देखके आप आर्ट साल फ्लेवाम लेगे जहां सफेद दाग हो और उसमें इचिंग रहता है तो उसमें white सफेद दाग with itching जहां रहता है white patches with itching वहां आप आस्थाल फ्लेबं दो बुन्द करके दिन में दो बार आप ले सकते हैं यह बहुत ही अच्छा काम करता है और दूसरा मेडिसिन है पाइपर मिथिस्टिकम 6 यह दो बुन्द करके आप दिन में दो बार ले सकते हैं यह भी बहुत अच्छा सफेद दाग का मेडिसिन है अब हम आपको बताएंगे पाइपर मिथिस्टिकम का सिंटम्स क्या है जो कौन सा सिम्टॉम्स देखे आप पाइपर मितिस्टिकम लेंगे पहले छोटे-छोटे रैसेस आएंगे उसके बाद वो वाइट पैच यानि सफेद दग बन जाएगा तो इस केस में अगर आप पाइपर मितिस्टिकम 6 ले सकते है तीसरा दवा है, नाइट्रिक असिड ठर्त अगर ये दाख बहुत जादा फैल गया हो बोडी में बहुत ही जादा बंकलव छोटे-छोटे हिससे में नहीं बहुत बड़े-बड़े पैचेस हो जो रहा है बोडी में तो आप NITIC ACID 30 ले सकते हैं दो बूंद करके दिन में तीन बार NITIC ACID 30 अब ले सकते हैं और ये सभी दवाव के साथ आप बाउची ओयल एक माधक टिंग्चर होता है इसे दिन में दो बार आपके वाइट पैचेस में लगाई है ये आपको वाइट पैचेस में या सफेद दाग में ये बहुत ही अच्छा काम करते हैं आपको मैं तीन मेडिसीन का नाम बताया है वो मेडिसीन आपके सिम्टॉम्स के थराब मैच होंगे तो आप लेंगे और उसके साथ-साथ ये माधक से उन लग जगा में आप इन्हें लगा सकते हैं अगर आपके ये वाइट पैचेस छोटे साइच का है तो एक या दो माहिने में ये ठीक हो जाएगा अगर पूरा बॉडी में है बहुत जारा खैला हुआ है तो ये कम से कम एक साल या डेर साल लग जाएगा और प्रिशन र तो आपके वाइट पैचेस ठीक हो जाएगा और ज्यादा से ज्यादा पानी पी पिना पड़ेगा और धूब में जब भी जाए तो छत्री का इस्तेमाल करें ज्यादा से धूब अभाएट करना ये सब आपको करना पड़ेगा आपको फिर से मैं बता दूँ शिम्टॉम्स मैच करके आपको दवा लेना है नंबर वार्ण आर्ट साल फ्लेवाम 30 नंबर टू पाइपर मिथिस्टिकम 6 और नंबर थ्री नाइटिक असिट 30 जो सिम्टॉम्स मैंने पहले आपको बताया है उस सिम्टॉम्स से मैच करके जो सिम्टॉम्स आपको मैच करेगा उसी सिम्टॉम्स का दवा लेंगे ये मत किजिएगा कि आप तीनों दवाई एक साथ चलाते रहेंगे वो ठीक नहीं है वो हमिपादी नहीं है जो आपके सिम्टॉम्स के साथ मैच होगा आपको लेना होगा अगर आप इसी तरह से धैर्जे के साथ ये दवा लेंगे तो आपके वाइट पैचिस ठीक हो जाएगा थैंक यू और ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर देना और डूसरा वीडियो आप कौन सी विशाय में देखना चाहेंगे कौन सी डिजिस के उपर देखना चाहेंगे वह हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखना झाल